सो Hello Dosto Aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूँ top three best smart 5G phone जो कि हमें देखने को मिलेगा अंदर पंद्रह हज़ार के रेंज में। जी हाँ गाइस, जिसमें हमें बेस्ट कैमरा जो कि देख सकते हो इसमें 108 मेगापिक्सल देखने को मिल जाएगा अंदर पंद्रह हज़ार के रेंज में। तो चलिए दोस्त वीडियो शुरू करते हैं। तो जो कि गाइस नंबर तीन पे निकल के आता है वो हमारा पोको की तरफ से आता है, जिसका मॉडल नेम है पोको एम फोर प्रो। और बात करें गाइस हमारे ये पोको एम फोर प्रो की फीचर के बारे में, तो गाइस इस फोन में हमें देखने को मिलता है जो कि ये फाइव जी जो भी फ़ोन दिखाऊंगा आपको सब फाइव जी देखने को मिलेगा। इसमें हमें तैंतीस वाट की फास्ट चार्जर देखने को मिल जाती है इसमें टाइप सी केबल के साथ, ठीक है। जब सबसे बड़ी बात आती है इस फ़ोन की लुक के बारे में, तो गाइस देख सकते हो लुक काफ़ी तगड़ा है और इसमें हमें साइड फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, साथ में हमें इसमें डुअल स्पीकर भी देखने को मिल जाता है। अब आती है मेन बात, बात कर ली इस फोन की कैमरा के बारे में, तो गाइस हमें 50 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिल जाता है। तो नो डाउट यार कैमरा में काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस करने वाला है पोको एम फोर। और गाइस मैं आपको बता दूं पोको की फ़ोन जानी ही जाती है गाइस कैमरा के बारे में, काफ़ी तगड़ा इसमें कैमरा निकल के आता है। और गाइस बात करें इस फ़ोन की प्राइस के बारे में, तो गाइस हमें फ्लिपकार्ट पे आराम से चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में देखने को मिल जाएगा। और गाइस जो नंबर दो पे हमारा फ़ोन निकल के आता है वो आता है रियलमी की तरफ, जिसका मॉडल नेम है रियलमी नाइन आई। जी हाँ गाइस, जो कि हमें देखने को मिलता है फाइव जी फ़ोन भी आता है, ये पंद्रह हज़ार के रेंज में आता है। गाइस इस वीडियो का आप लास्ट तक बने रहिएगा, इसमें आप मैं अपना पर्सनल ओपिनियन बताऊंगा कि इस तीनों फ़ोन में से मुझे सबसे बेस्ट फ़ोन कौन सा लगा और आपको कौन सा लेना चाहिए। तो गाइस चलिए अब बात करते हैं इस फ़ोन के फीचर के बारे में। तो गाइस इसमें हमें देखने को मिलेगा पचास मेगापिक्सल कैमरा जो कि काफ़ी तगड़ा होगा। साथ में बात करें इसमें हमें पाँच हज़ार में इसकी बैटरी देखने को मिल जाएगी, तो नो डाउट यार बैटरी भी काफ़ी इसका तगड़ी है। और बात करें इसकी डिस्प्ले के बारे में, तो हमें इसमें नाइन्टी हर्ट्ज की स्मूथ रिफ्रेश रेट जो कि डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है, तो नो डाउट यार डिस्प्ले भी काफ़ी तगड़ा है। और बात करें इस फ़ोन की जो कि लुक के बारे में, तो गाइस इसका इस तीनों स्मार्टफोन में अगर बात करें लुक के बारे में ना, तो सबसे मुझे तगड़ा ही फ़ोन लगा जो कि रियलमी नाइन आई के जो कि लुक है ना यार काफ़ी तगड़ा है, देख सकते हो। और खास करके इसका जो कि ये गोल्डन कलर है ना, मुझे काफ़ी ज़्यादा ये अट्रैक्ट कर रहा है। और गाइस रियलमी नाइन आई में हमें तीन कलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आपको कौन सा अच्छा कलर लगा आप जरूर कमेंट में बताना। और गाइस बात कर ली इस फोन की प्राइस के बारे में, तो गाइस रियलमी नाइन आई भी हमें देखने को मिलता है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में, जो कि काफ़ी एक तगड़ा स्मार्टफोन आपके लिए हो सकता है। तो गाइस फाइनली हमारे नंबर वन की बात करें तो इसमें निकल के आता है इन्फिनिक्स का स्मार्टफोन। जी हाँ गाइस, और आप लास्ट में बने रहिएगा, इसमें बताऊंगा कि जो कि तीनों फ़ोन में से सबसे अच्छा कौन है फ़ोन आपके लिए। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं इस फ़ोन के मॉडल नेम के बारे में। तो गाइस इस फ़ोन का नाम है इन्फिनिक्स नोट बारह जी। तो गाइस आप मेरे से क्वेश्चन जरूर पूछोगे भाई इन्फिनिक्स का फ़ोन आप एक नंबर पर क्यों रखे हो, तो गाइस मैं आपको बता दूँ कि इसका प्राइस है ना, आप सुनकर बिल्कुल शौक हो जाओगे। बिल्कुल इसका प्राइस है आपको तेरह हज़ार के रेंज में, जो कि ये फ़ोन आपको दे रहा है ना वो अदर कोई भी ब्रांड्स नहीं देती है, इसलिए इस रीज़न है जो कि मैं इस फ़ोन को एक नंबर पर रखा हूँ। इसमें तो सबसे बड़ी बात गाइस हमें एक सौ आठ मेगा पिक्सल का इसमें कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी तगड़ा है। और इस साथ में हमें इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है, तो नो डाउट यार काफ़ी तगड़ा है। वो भी आप समझ सकते हो अंदर चौदह हज़ार, इसका प्राइस तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया ही है सिर्फ मात्र है, ठीक है गाइस। वो भी एक इंडियन फ़ोन है, इसलिए गाइस मैं इसको एक नंबर पर रखा हूँ। साथ में गाइस इसमें काफ़ी अच्छा अच्छा फ्यूचर दे रखा है।
तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना।
और गाइस बात करें जो कि मेरे मतलब जो पर्सनल अपने अपने ओपिनियन होता है, तो गाइस मेरे ओपिनियन मतलब मेरा जो राय है, अगर आपका बजट कम है ना, अगर तेरह हज़ार का समथिंग है बजट, तो आप आराम से इन्फिनिक्स की तरफ जा सकते हो, नोट बारह सीरीज की तरफ। बात करें गाइस अगर आप थोड़ा सा बजट बढ़ा सकते हो तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप पोको की तरफ जा सकते हो, ठीक है गाइस। बाकी रियलमी का भी फ़ोन कोई ख़राब नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ कि मतलब समझ सकते हो ना, मैं top three five G smartphone जो कि अंदर पंद्रह हज़ार के रेंज में लेकर आया था, तो मेरे अकॉर्डिंग तीनों फ़ोन सही है। अगर आपका बजट थोड़ा सा कम है तो तब बारह तेरह हज़ार के पास में आप इन्फिनिक्स की तरफ जा सकते हो। अगर आपका बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, अगर आप रियलमी यूज़र हो तो रियलमी की तरफ भी जा सकते हो, अगर आप पोको यूज़र हो तो पोको के साथ जा सकते हो।